डॉक्टर अजय कुमार से उलझने के बाद केके पाठक की मुश्किलें बढ़ गई थी। इस बीच Bihar में दूसरे चरण के शिक्षकों के बहाली के बाद नियुक्ति पत्र देने का कार्यक्रम सरकार का है, शिक्षा विभाग का कार्यक्रम है, लेकिन केके पाठक नहीं, ये छुट्टी पर चले गए थे। लेकिन हम आपको बताने जा रहे हैं कि केके पाठक छुट्टी पर नहीं, बल्कि Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के ACS का पद छोड़कर केके पाठक चले गए। केके पाठक अब शिक्षा विभाग में फिलहाल नहीं है और इस बात के दावे किए जा रहे हैं। केके पाठक के इस्तीफे की खबर आ रही है कि केके पाठक ने शिक्षा विभाग में ACS का जो पद है वो स्वतः छोड़ दिया है, खुद ही छोड़ दिया है। केके पाठक को लेकर चौतरफा दबाव नीतीश कुमार के ऊपर पड़ रहा था। हाल ही में केके पाठक का गाली गलौज वाला वीडियो जब से सामने आया तब से केके पाठक की और मुश्किलें बढ़ी हुई थी। लेकिन आज केके पाठक ने एक पत्र लिखा और उस पत्र के माध्यम से उन्होंने कहा कि मैं खुद ही अपना पद छोड़ रहा हूं। यह सनसनी फैलाई जा रही है केके पाठक को लेकर। हम आपको बताते हैं कि राज्य कर्मियों के लिए जो दिशा निर्देश है सरकार के वो क्या है। पूरी खबर, पूरी लेटर हमारे पास है। हम आपको एक एक बिंदुवार बताएंगे, एक एक बिंदु से बताएंगे कि आखिर सनसनी के पीछे केके पाठक ने पद क्यों त्यागा, इसके पीछे की कहानी क्या है और क्या चलाई जा रही है मीडिया में सनसनी, क्या फैलाई जा रही है। दरअसल खबर यह है कि छुट्टी पर गए केके पाठक, सनसनी फैलाने के लिए चलाया जा रहा है कि उन्होंने अपने इस्तीफे के खुद ही दे दिया है, अपना पद छोड़कर। यह खबर पूरी तरीके से ये जो फर्जी है, हम इस बात को लेकर कह रहे हैं कि यह खबर फर्जी है क्योंकि हमारे पास ये जो दस्तावेज है, राज्य सरकार के नियमावली है, उसके आधार पर। अब पूरे खबर हम आपको विस्तार से बता रहे हैं। बहुचर्चित आईएएस अधिकारी केके पाठक के इस्तीफे की फर्जी खबर फैला दी गई है। यह खबर फैलाई गई है। केके पाठक का एक पत्र भी वायरल हो रहा है जिसमें यह लिखा गया है कि वह स्वतः अपने पद का परित्याग कर रहे हैं। अफवाह फैलाने वालों ने सरकारी कामकाज का तरीका और नियम को जाने समझे बगैर ही केके पाठक के इस्तीफे की खबर फैला दी। जिस बात की हम चर्चा कर रहे थे कि पूरी खबर क्या है, क्यों इस तरीके की चर्चा हो रही है, क्यों हर कोई केके पाठक के इस्तीफे से जुड़ा हुआ सवाल पूछ रहा है, क्योंकि केके पाठक फिलहाल छुट्टी पर गए और छुट्टी पर जाने के पहले उन्होंने एक पत्र लिखा। छुट्टी पर जाने के बाद आज उन्होंने जो पत्र लिखा, इस पत्र में उन्होंने क्या कुछ कहा है वो हम आपको बता रहे हैं।
दरअसल केके पाठक का एक पत्र वायरल हो रहा है। इस पत्र में लिखा गया है कि मैं केके पाठक भारतीय प्रशासनिक सेवा 1990 बैच का अधिकारी हूं। सामान्य प्रशासन विभाग Bihar पटना के अधिसूचना संख्या एपी एक हजार चार अब्लिक दो हजार इक्कीस सामान्य प्रशासन विभाग, ये आपको बता रहे हैं कि ये केके पाठक का जो साल है जिसमें वो आई आईएएस बने थे 1990 का है, और उसमें उन्होंने जो पत्र लिखा उसमें उन्होंने बताया कि जो एक अधिसूचना है एपी जो पत्र संख्या है, ये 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 समझने की चीज है, इसलिए मैं बार बार इस बात पर जोर दे रहा हूं। एपी एक हजार चार अब्लिक दो हजार इक्कीस ये पत्र था केके पाठक को ACS बनाने का। शिक्षा विभाग की जिम्मेवारी जब दी गई थी, ये उस वक्त की जिम्मेवारी है। सामान्य प्रशासनिक विभाग 590 ये पत्र संख्या है। दिनांक 9/1/2024 के आलोक में दिनांक 9/1/2024 के अपराह्न में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग Bihar पटना के पद का स्वतः परित्याग करता हूं। यही लाइन है, इस पत्र में यही लिखा गया है कि मैं आज दोपहर में 9/1/2024 के अपराह्न में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग Bihar पटना के पद का स्वतः परित्याग करता हूं, खुद ही पद छोड़ रहा हूं। सामान्य प्रशासन विभाग की अधिसूचना एपी एक सौ चार बट्टा दो हजार इक्कीस सप्र पांच सौ नब्बे, जो पत्र संख्या 590 उसकी चर्चा की जा रही है, और दिनांक 9/1/2024 के ये दृष्टांत है। इस पत्र की प्रतिलिपि को शिक्षा विभाग के निदेशक प्रशासन सुबोध कुमार ने राज्य सरकार के सारे प्रमुख अधिकारियों को भेजा है। पत्र के वायरल होने के बाद केके पाठक के इस्तीफे की जो खबर गढ़ी गई, अब उसका सच हम आपको बता रहे हैं। ये हमने वो बताया जो इस पत्र में लिखा गया था और जो पत्र वायरल हो रहा है। केके पाठक ने अपने पद परित्याग के पत्र में दो दफे Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की अधिसूचना की चर्चा की है। एपी एक हजार चार बट्टा दो हजार इक्कीस सामान्य प्रशासनिक विभाग 590, ये वही पत्र संख्या है जिसके आधार पर केके पाठक को जिम्मेवारी मिली थी और दिनांक 9/1/2024 का जिक्र उन्होंने किया है। वे कह रहे हैं कि इस अधिसूचना के आलोक में वे पद का स्वतः परित्याग कर रहे हैं। अब जानिए कि सामान्य प्रशासन विभाग की इस अधिसूचना में क्या कुछ लिखा है। ये हम वो बातें बता रहे हैं कि जो अधिसूचना में जो अब तक आप नहीं समझ पा रहे थे वो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की इस अधिसूचना में कहा गया है के के पाठक भारतीय प्रशासनिक सेवा से 1990 बैच के आईएएस अधिकारी हैं, अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग Bihar पटना, अतिरिक्त प्रभार महानिदेशक Bihar लोक प्रशासन एवं ग्रामीण विकास संस्थान बिपार्ड पटना, दिनांक 8/1/2024 से 16/1/2024 की अवकाश अवधि में श्री वैद्यनाथ यादव भारतीय प्रशासनिक सेवा से 2007 बैच के अधिकारी हैं, सचिव शिक्षा विभाग Bihar पटना को अतिरिक्त प्रभार सह जांच आयुक्त सामान्य प्रशासन विभाग Bihar शिक्षा विभाग के संपूर्ण कार्यों के निष्पादन करेंगे। ये जो पत्र लिखा गया है के के पाठक के द्वारा, उसमें उन्होंने बताया कि वो जब छुट्टी पर रहेंगे, इस बीच उनके डिपार्टमेंट के अलावा जिसके वो प्रभार में है, इन सभी डिपार्टमेंट का काम अब बैजनाथ यादव करेंगे। बैजनाथ यादव जो प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं, 2007 बैच के आईएएस अधिकारी हैं, वो तब करेंगे जब हम पावर उनको देकर जाएंगे। तो इसी पत्र में और इसी पत्र के आलोक में आगे उन्होंने क्या कुछ लिखा वो हम आपको बता रहे हैं। दरअसल Bihar सरकार ने सरकारी सेवकों के कामकाज के लिए संहिता बना रखी है, कानून बना हुआ है कि Bihar सरकार में जो अधिकारी काम करते हैं उनको किस तरीके से काम करना है, इसके लिए कानून बना हुआ है। और उसी कानून के तहत यह पत्र संख्या दी गई है जिसकी हम चर्चा कर रहे थे। उसकी अधिसूचना संख्या तिरपन के तहत किसी महत्वपूर्ण पद पर पदस्थापित अधिकारी को अगर लंबी छुट्टी पर जाना होता है तो उन्हें एक फॉर्म भरना पड़ता है और पहले फॉर्म 202 भरना पड़ता है, जिसकी हम चर्चा कर रहे थे कि पहले फॉर्म भरना पड़ता है, वो फॉर्म है 202। इस फॉर्म में छुट्टी की अवधि के लिए अपने पद का परित्याग करना होता है। अगर हमको छुट्टी पर जाना, अगर हम कोई बड़ा अधिकारी है और मेरे ऊपर जिम्मेवारी, अगर हमको छुट्टी पर जाना है तो पहले हमको Bihar सरकार के जो गाइडलाइन है उसके अनुसार एक पत्र भरना पड़ेगा, एक चिट्ठी, एक फॉर्म है, उसको भरना पड़ेगा कि हम इस विभाग के फलाने अधिकारी हैं और हम इतने दिनों तक छुट्टी पर जा रहे हैं, हमारे गैर मौजूदगी में दूसरे लोग जो चार्ज लेंगे वो काम कर सके, उनको यह अधिकार रहे, इसलिए मैं अपने पद से स्वतः परित्याग करता हूं। KK Pathak उसी नियम के तहत पद परित्याग का फॉर्म भरकर छुट्टी पे गए हैं। सरकारी नियमों के मुताबिक जब वे 16 जनवरी के बाद छुट्टी से वापस लौटेंगे तो फिर से पद संभालने का प्रपत्र भरेंगे। KK Pathak 16 जनवरी तक छुट्टी पे हैं, 16 जनवरी के बाद KK Pathak वापस जब आएंगे तो उन्हें फिर से एक फॉर्म भरना पड़ेगा और इस फॉर्म में उनको अपने विभाग का पद फिर से ज्वाइन करना पड़ेगा। ये पूरा जो, जो राज्यकर्मी का है, जो नियम है Bihar सरकार में, ये पूरा प्रोटोकॉल है, उसको पा-, उसका पालन करना होता है, तभी आप लंबी छुट्टी पर जा सकते हैं। और यही काम KK Pathak ने किया। और अब वही चिट्ठी सनसनी फैलाने के लिए, सुर्खियां बिटोरने के लिए केके पाठक के इस्तीफे से जोड़कर चलाई जा रही है। केके पाठक ने सरकारी नियमों के मुताबिक पद परित्याग का फॉर्म भरकर छुट्टी पर वो गए हैं। केके पाठक जब छुट्टी पर गए तो सरकारी नियमों के अनुसार उन्होंने जो फॉर्म भरा है और उसी फॉर्म को भर के वो छुट्टी पर गए हैं। उनके पद परित्याग की औपचारिकता के बाद ही छुट्टी की अवधि में सचिव बैद्यनाथ यादव उनका कामकाज दे सकते हैं। केके पाठक के छुट्टी पर जाने के बाद जब तक वो पद नहीं त्यागेंगे तब तक दूसरा अधिकारी उस जगह पर बैठ के पूरी तरीके से काम नहीं कर पाएगा। और यही वजह है कि केके पाठक को अपना पद छोड़ना पड़ा, स्वतः उनको अपने पद को छोड़कर त्याग करके जाना पड़ा। और यह चिट्ठी उसी चीज को लेके है। केके पाठक ने अपनी छुट्टी के आवेदन में ही सरकार से अनुशंसा की थी कि उनके अवकाश की अवधि में बैद्यनाथ यादव को चार्ज दिया जाए। बैद्यनाथ यादव फिलहाल शिक्षा विभाग के सचिव हैं और केके पाठक के बाद दूसरे नंबर के अधिकारी हैं। केके पाठक ने खुद अपने साथ काम करने वाले दूसरे अधिकारी जो उनके बाद नंबर दो के पोजीशन पे है, उनके लिए सरकार से खुद ही अनुशंसा किया था कि मेरे गैर मौजूदगी में आप बैद्यनाथ यादव को जिम्मेवारी दे दीजिए कि जो काम करे। और यही पत्र है और इसी पत्र का पूरा मजमून है जिसको वायरल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि केके पाठक ने इस्तीफा दे दिया। यानी पूरी चिट्ठी का, केके पाठक का लेटर का, सरकारी नियमों का, छुट्टी पर जाने का प्रावधान को बिना सही तरीके से जांचे परखे ये खबर फैला देना कि केके पाठक इस्तीफा दे दिए हैं, केके पाठक ने अपने पद का खुद ही त्याग कर दिया है, वो सरासर गलत है। हमारा दायित्व है कि हम आपको सही खबरों से रूबरू कराएं और आज की खबर यही है कि केके पाठक फिलहाल छुट्टी पर गए हैं, अपने पद को छोड़कर इस्तीफा उन्होंने शिक्षा विभाग से नहीं दिया है। केके पाठक 16 जनवरी के बाद वापस लौटेंगे, फिर से वो काम में जुट जाएंगे, फिर से वो एक्शन में रहेंगे। अब 16 जनवरी के बाद केके पाठक जब वापस आते हैं तब नीतीश सरकार क्या कुछ फैसला लेगी वो अलग है, लेकिन फिलहाल 16 जनवरी तक केके पाठक शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव नहीं है और उन्होंने खुद इस पद का त्याग करके अपने बाद वाले अधिकारी को ये पावर देके वो गए हैं कि उनके गैर मौजूदगी में वो तमाम कामों का निपटारा कर पाए। सोचिए कि किसी विभाग में कोई अधिकारी नहीं हो तो काम का कितना नुकसान होगा। यही वजह है कि नियमावली बनी हुई है कि कोई एक व्यक्ति बाहर जाता है तो उसके जगह पर दूसरा व्यक्ति काम करता है। और इसी पूरी प्रक्रिया में ये जो चिट्ठी है वायरल की जा रही है, ये चिट्ठी पूरी तरीके से फर्जी है। माफ कीजिएगा, ये चिट्ठी फर्जी नहीं है, बल्कि इस चिट्ठी के संदर्भ में जो बातें कही जा रही है वो फर्जी है। चिट्ठी तो पूरी तरीके से सही है, क्योंकि चिट्ठी में केके पाठक ने अपने पद परित्याग का बात कहा है कि वो अपने पद को त्याग रहे हैं, लेकिन केके पाठक के पद त्यागने का मतलब ये नहीं है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.